नमस्कार मैं हूँ संजय शर्मा आप देख रहे हैं 4PW News Network क्या इस देश के लिए आपको भी उतनी चिंता हो रही है जितनी मुझे हो रही है क्या आपको भी लगता है कि देश एक ऐसे रास्ते पर जा रहा है जिसकी मंजल किसी को समझ नहीं आ रही है क्या आपको भी लगता है कि हम एक ऐसे भवर में फज़ गए हैं जिससे निकल पाना मुश्किल है मड़ीपुर की हिंसा की घटना दिल धहलाती है कोई दिन ऐसा नहीं जा रहा कि जब वहाँ पर हिंसा नहीं हो रही हो क्या प्रधान मंत्री को मड़ीपुर याद नहीं आता क्या प्रधान मंत्री के लिए मड़ीपुर कोई राज ही नहीं है और इसलिए नहीं है कि वहाँ पे सिर्फ दो सीटे है नौ साल से ज़्यादा कुर्फी पर बैठने के बाद प्रधान मंत्री को अभी विपक्ष की कमी नजर आ रही है प्रधान मंत्री नौ साल के बाद कह रहे हैं कि विपक्ष काम ही नहीं करने दे रहा है चुनाव की आठ नू महीने बचे और प्रधान मंत्री फिर भी पक्ष्ट का नाम ले रहे हैं अच्छा हुआ चाचा नहरू भूल गए हैं आजकर चाचा नहरू याद नहीं आ रहे हैं चाचा नहरू के लिए नहीं कह रहे हैं कि इस देश्ट में जो हाला आते हैं उसके नहरू जिम्बेदार हैं आजकल भक्त भी नहरू भूल गए हैं एक चीज और भूल गए हैं गोधी मीडिया एक चीज और भूल गई हैं वो है समान नाविक सहेंता आपने देखोगा कई दिनों से आपको इस मुद्दे पर चर्चे नहीं मिल लई हैं सोशल मीडिया पर गा उस मुद्दे पर चर्चा ही नहीं दरसल साहेव और उनकी चमची गोधी मीडिया इस मुद्दे को लाएते मुसल्मानों को धंगाने के लिए ये माहौल बनाने के लिए कि मुस्लिमों के बच्चे जादा होते हैं इसके लिए एक ऐसा कानून मनाएंगे जिसके लिए जादा बच्चे बालों को कुछ नियमों में बांधा जा सके हैं इसके लिए एक ऐसा कानून मनाएंगे जिसमें शादी मजभ जाती नान जाने क्या क्या चीज़े हो जिसमें सबको समान अद्गार वल जाए और गोधी मेडिया दिन रात करके जुट गई थी वाद साबित करने के लिए कि जब ये कानून आएगा तो देश में करांती हो आएगा शादी बिहा की बात तो मुस्लिमों के लिए की गई थी लेकिन फिर नए ने किस से शादियों के निकल के हिंदू समधाय में आगा है सामने आगा है किसी को पता ही नहीं होगा आप मेंसे मैं एक दावा कर रहा हूँ कि बहुत बड़ी संक्या में लोगों को पता न भानजी से हो जाता है आप चौकि है ना हमारे हहां भारत पर भारत बंजीके पैस हूए जाते हैं लेकिन दक्षर के ना मामा का घवा বणक भानजी से होने की परंपरा है पंजाब में चले जाए वह कैमालय के कुछ इलाके हैं जहांबे कई भाईयों के रिए एक पतनी ल अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग हिस्ते में अलग-अलग نियम हैं, काइदे हैं, कानून हैं अब साहिब को समझाया कि ये कानून मुस्लिमों को नहीं उनको जादा नुकसान पुचा देगा साहिब तो बूले, गोदी मीडिया पे पूर कही है मनी पुर पे हिंसा पर गोधु दुमी जिकर नहीं कर रही है है कि साफंद्ध घिकर नहीं कर रहा है दुनिया के तमाम देशों में मनी पूर चिंता जताई आ प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं कि विपक्ष काम नहीं करने दे रहा है प्रधान मंत्री जी यह सरकारी कार्क्रम है करोण रुपेग खर्च हुए हैं मेरे और आप जैसे दर्श्कों के टेक्स के पैसे के ये आपकी भारतिय जनता पार्टी का पबलिक प्लेट फॉर्म नहीं है ये भारतिय जनता पार्टी के एकाउंट से निकला हुओ पैसा नहीं है जहां पे आप व्याख्यान देओ बिपक्ष को गालिया बखें बिपक्ष को कोसें कम से कम इस बात को तो समझ लीजे कि सरकारी से प्रेट फॉर्म को पॉलिटिकल बातों के लिए इस्तेमाल नहीं करना चाहिए कुछ दिन पहले आप एरपोर्ट का उद्गाटन करने गए और वहां पे भी आप सरकारी कारकब में विपक्ष को कोसने लगे और आज भी आप ने यह किया कि सुनिए जड़ा प्रिद्धान मंत्री जी का नया राम ते जब हम देखते हैं तो मन को पीड़ा भी होती है दुभागे से हमारे देश में विपक्ष का एक धड़ा आज भी खुद तो कुछ करेंगे नहीं और किसी को करने भी न देंगे न काम करेंगे न करने देंगे यह रवय पर अड़े हुए हैं देश ने आज की और बविश्य की जरूरतर की चिंता करते हुए संसद की आधुरिक इमारत बनवाई संसद देश के लोग तंतर की प्रतिग होती है उसमें पक्ष विपक्ष सबका प्रतिदित होता है लेकिन विपक्ष के इस घड़े ने इस दड़े ने संसद की नई इमारत का भी विरोध किया हमने कर्तब्य पत का विकास किया तो उसका भी विरोध किया गया इन लोगों ने सब्तर साल तक देश के वीर सहीदों के लिए वार मेमोरियल तक नहीं बनाया जब हमने नेशनल वार मेमोरियल बनाया उसका निर्मार किया तो इसकी भी सरे आम आलोचरा करते हैं को शरम नहीं आई सरदार बलब बाई पटेल का स्टेजी अब यूनिटी आज दुनिया की सबसे बड़ी भूरती है हर इंदुस्तानी को गर्व होता है और कुछ राजनितिक दल चुनाव के समय तो सरदार साब को याद कर लेते हैं लेकिन आज तक इनका एग भी बड़ा नेता है स्टेजी अब यूनिटी में जाकर के सरदार साब किस भव्य प्रतिमा के न दर्शन किये न उन्हें नमन किया है लेकिन साथ्यों हमने देश के विकास को इस सकारात्मग राजनिती से आगे बढ़ाने का फैसला किया है और इसलिए नकारात्मग राजनिती से उपर उटकर सकारात्मग राजनिती के रमार्क पर एक मिशन के रुप में हम चल रहे हैं किस राज में किसकी सरकार है कहां किसका वोट बैंक है इस सबसे उपर उठकर हम पूरे देश में विकास को सर्वोच्च प्रात्विक्ता दे रहे हैं सबका साथ सबका विकास यह धर्ती पर चरितार्द करने के लिए जीजान से जूटे हैं प्रधान मंत्री जी परिशान है परिशान नहीं होते तो सरकारी कारकरमों में यह प्लेटफॉर्म नहीं छिटती यह राग नहीं छिटती प्रधान मंत्री परिशान है बड़ी पुर से प्रधान मंत्री परिशान है राहूल गांदी तो प्रधान मंत्री परिशान है चंद चूर से सुप्रीम कोट से प्रधान मंत्री जी को उमीदी नहीं थी कि जो गुजरात की सिविल कोट हाई कोट राहूल गांदी को लोग सभा से बाहर का रास्ता दिखा रही है सुप्रीम कोट राहूल गांदी के लिए लोग सभा का दर्वाजा फिर से खोड़ी प्रधान मंत्री परिशान है कि राहूल गांदी की लोग प्रियता दिन पर दिन बढ़ती जा रही है प्रिधान मंत्री परिशान है कि जिस राहूल गांदी के लिए हजारो करोड पे खर्च किया गयता कि इसकी जन मानस में पप्पो की छबी बना दो वो छबी अब एक नायक की बनती जा रही है लोग कह रहे हैं कि राहूल गांदी जैसा नेता होना चाहिए जिसने अपने शरीर को तन को और मन को साध लिया जितना राहूल गांदी पर पीलन हो रहा है जितना राहूल गांदी पर हमला हो रहा है अतनी परेशानी साहब के लिए बढ़ती जा रही है राहूल गांदी के लिए उतनी सिमपैती बड़ती जा रही है सुप्रीम कोट के फैसले के बाद तटकाल राहूल गांदी की सदस्ता बहाल होनी चाहिए उसी तरह से जैसे राहूल गांदी को सदस्ता खतम करने का जल्द वाजी दिखाई है कि आपको हैरानी होगी कि जब गुजरात की नियायले ने राहुल गांदी को दो साल की सजा दी कॉंग्रिस के प्रबक्ता हैं वो कह रहे थे कि उस गुजरात के आदेश को हिंदी अंग्रेजी में ट्रांसलेट करने में गंटो लग जाते लेकिन कुछी तेर बाद वो आदेश दिल्ली भी आ गया और राहुल गांदी की सदस्ता चरी गई और कल मेरे प्रोग्राम में एक स गुजरात के नायले को इस हद तक सजा नहीं देनी चाहिए थी तो गुजरात के उन जजज साफ के खिलाफ का रवाई क्यों नहीं हो रही तो सुप्रीम कोट मान रहा है कि उन्होंने अपमें सीवा से बाहर जाके ये फैसला दिया क्या जजज सामनी जानते थे कि ये फैसला देश की राजनी थी का 140 करोड की जनता का भविश्य तैगरेगा राहूल गांदी मुख विपक्षी दल के नेता है एक ऐसा नेता जिसका ग्राफ लगातार बढ़ रहा है कॉंग्रेस को 12 करोड से जादा लोगों ने बोट किया है पिछली बार भी उन बारे करों लोगों की आस्टा है कॉंग्रेस में और जजज साब ने फैसला जो दिया उसके मैं नहीं कह रहा सुप्रीम कोट ने टिप्डी कर दी और यह सहाइब का तापमन बढ़ाने के लिए काफी है चैनल पर बीजेपी के प्रवक्ता समझ नहीं पा रहे हैं उन्हें बोलना किया है मैं कर लिवस 24 पर देख रहा था भाजपा के प्रवक्ता है अजया आलोक वो पत्रकार आश्टोष्ट के भिड़ गए कह रहे थे कि लालु यादब ने राहूल गांदी को मटन खिला दिया अब बताइए सावन के महीने में मटन कोन खाता है एंकर ने पूछा कि क्या आप दावा कर सकते हैं संदीव चौदी ने पूछा क्या आप दावा कर सकते हैं कि भारतिये जंता पार्टी के निता मटन न मानसिक्ता चेंज होगा यह वो खाते होंगे अजय आलोग जी मैं तो हिंदू हूँ यह मिठ पूजा करता हूं इशन में आस्ता है शिप जी मुझे बहुत प्री हैं लेकिन मैं मतन खाता हूं मैंने कल भी मतन खाया रहा है अब आप करेंगे कि मुझे सावन में मतन खाना है य देनिए आप दे करेंगे इस देश इस मुकाम पर कि मोड़ पर लेगा रहा है प्रधान मुंत्री परिशान है क्योंकि देश अब यह समझ रहा है कि आप अमÏर्डा में जाके कह रहे हैं कि हम भारत जा करता है रहा है और जब 35 सवाल पूछा गया तो पूल पट्टी खुल गई कि पिछले 5 सालों से देश में कोई I.I.T. नी कुला, कोई I.I.M. नी कुला, साहिब परिशान है, अपने जूट को पकड़े जाना है, साहिब ने रेलबे के उधगाटन पे निरे निरे, रेलबे स्टेशनों के पेंडर खुलेगा, ठेक गिजार तेह की जाएंगे, कमीशन तेह की जाएगा, जब तक काम शुरू होने का नंबर आए, तक तो चुनावा जाएंगे, फुल फुल पेच के विग्यापन छपे हैं, आज सारे अख़वारों में, बड़े-बड़े अख़वारों में, करोड रुपे विग्यापन में, रेलवे को द्गाटर में दे लिए गए, प्रधान मंत्री जी, यह वैसा मेरे और दर्शकों के टेक्स का पैसा है, जो आप मीडिया को करोड़ों पे इसलिए बाट रहे हैं, कि मीडिया का मूँ बंद रहे, जो सवाल मैं पूछ रहा हूं, कि 8 मह जैसे लोगों के खिलाव, तमाम जाचे, तमाम धमकी, तमाम हमले के बाद, देश में कुछ लोग हैं, जो सच बोलने की हिम्मत कर रहे हैं, प्रधान मंत्री परेशान हैं, कि 4 PM देश का चौथा नंबर का चैनल कैसे बन गया, इसके इतने विव आए, कि देश में वो परेशान हैं, सत्ता परेशान हैं, कि ये जन्मानस इस बात को सीकार क्यों कर रहा हैं, कि सच ऐसे प्रेटफॉर्म पर बोला जा रहा है, सुर्दी, चौधरी, अंजना, ओमकश्यप, रूब का लियाकत के साथ, प्रधान मंत्री परेशान हैं, कि रूब का लियाकत का बना का टोस्ट कोई देख नहीं आ है, लेकिन प्रधान मंत्री जी, अगर आपने अपने वादे पूरे की होते हैं, आपने दोहजार चौदे में कहा था कि दोहजार बाइस तक हर व्यक्ति के सर पर च्छत होगी, अगर वो च्छत हो जाती, तो संजय शर्मा लाक्च ला रहे हो देश का जन मारा साथ को माथे बठाता था, अब पर वादन जूटा निकाला, आपने कहा था कि हर साल करोड लोगों को नौक्री देंगे, आपने नौक्रियां छीन ली, आपने अगनी भी रोजना लिया है, लाख करोडों नौजवानों के सबने तोड़ दिये, प्रधार म पीजी यह सब जुटता और च्शमा कीजेगा डेश अब आपके जूट को समझ गया है तो पार्टी के जूट को उपन हमजव गया है अब यह देश कहe रहा है कि हिंसा का रास्ता छोड बॉब हन्याना को मत जिलाओ हर्याना में आग मत लगाओ जगह जगह हंदु मुसल्मान मुद करो साम पर जाकता है का नंगा नाच मुद करो एक बहितरीन शायर हुए है नाम है अदम गोडवी उनकी कवता है मैं पढ़के सुना रहा हूँ आपको आपको याद याद कर लेनी चाहिए ये राजनिताओं के मुँपे तमचा है ये कवता हिंदू या मुसल के एहसासात को मच शेड़िये अपनी कुरसी के लिए जचबात को मच शेड़िये हम में कोई हूड कोई शक कोई मंगोल है दफन है जो बात अब उस बात को मच शेड़िये गर गलतियां बावर की थी गर गलतियां बावर की थी जुम्मन का घर फिर क्यो जले है ऐसे हिट्लर हलाकु जार यह चंगेश कां प्रधान मंतृजी है कहां हिट्टर हलाकु जार यह चंगेश कां मिठ ख़व कों की आउकात को मतशा छेरील चेडिये workouts एए एक जंग मिल जुल कर गरीवी के खिलाब। प्रधान मंतृजी हमारे मझबही नगमात को मचे मचे इस मुल्क को बचाईए जिम्मेदारी आपकी भी है प्यार का संदेश फिलाईए लोगों से कहिए यह मुल्क महबत का है लोगों से कहिए हर घर में हर मौले में एक महबत का संदेश और एक महबत की दुकान हो नफरत वालों को बायकॉट करिए प्यार को बढ़ाई मेरे को अपनी राय से अब बत कराईएगा, मुझे आपकी राय का इंतिचार रहेगा, शुक्रिया